पंच्छी ये दुनिया प्राणियों और पंच्छी व की पिवित्ता से भरी पढ़ी हुई है और हम एक ऐसे ही पंच्छी के बारे में बात करने वाले हैं जो अपनी दुम्पुच को लगातार ओबर नीचे हिलाता ही रहता है जी हां दोस्तों मैं बात कर रहा हूं खजन पंची का भंजी भारत के प्रिसित पंचियों में से एक पंची हैं खजन पंची का बेग्यानिक नाम मोटा शिल्ला है खजन पंची के अन्य नाम खिड़रेच खंजरीट खड़लीच खजन पंची की लंबाई 7 से 9 इंच के आसपास होती है खजन पंची का बेग्यान 20 से 25 ग्राम के आसपास होता है खजन पंची जम पंची उड़ते वक्त चिट्ट चिट्ट की आवाज पन करते हैं खजन पंची मोटा सिलिटी कुल के मोटा सिला कुल का पंची है खजन एक मद्यकद का बहुत ही चंचल पंची है इस पंची का पूरा सरी लंबा और पतला होता है ये पंची अक्सर आपको पानी के किनारे यानि की जीलों तालावों नदियां के किनारे गुंता रहता है प्राचिन कवियों ने नेत्रों की उपमा इस पंची यानि की खजन पंची से दिया है क्योंकि इस पंची के नेत्र हमेशा चंचल रहते हैं इस पंची की सबसे बड़ी बिसिस्ता ये है कि पंची अन्य पंची की तरह गूंद कर नहीं बल्कि तोड़ कर चलता है मादा खैन पंची करीब चार से साथ अंडे देती है जो चोड़ी एवं अंडाकार होते हैं और नर्मानदा साथ मिलकर अपने बच्चों का पालन पूसन करते हैं इस पंची का जीवन काल करीब पांच से आठ साल तक होता है खैन पंची की रंग और शोभाव के आदार पर चार्ट जाते हैं सपीत खैन पंची ये पंची करीब 8 इंच लंबा होता है जबकि बजन करीब 20 क्राम के आशपास होता है अगर इस पंची के रंग के बारे में बात करें तो इस पंची का रंग चितकवरा होता है ये पंची अक्सर जुंड में कीडे मकोडों का सिकार करते हैं ये पंची कात्रा महसूस होते हैं ही उस इस्तान से उड़ जाते हैं और बापस आ जाते हैं सेवल खंजन पंची इस पंची को ममोला या कालकंत भी कहा जाता है ये पंची की पुलना में आकार में सहीजा बड़ा और जाना चितकवरा होता है नर और मादा एक शमान ही होते हैं ये भारत बरस का बहरा मासी पंची है ये पंची अकेले ही रहता है और जुन्ड में भी पाई जाते हैं बूरा खजन पंची जाता अंतर ये पंची किनारे अकेला ही पाया जाता है गर्मियों की दोरान एक पंची सुधे स्लोड जाता है और करीब मैई से जुन के भीच अंडे देते हैं पिला खजन पंची पिले खजन पंची को कई लोग पिनीकी के नाम से भी पहचानते हैं मद्यमियाकार का इक पंची करीब 7 इंच लंबा होता है इस पंची के सरीर का ले पीले रंग का होता है पीले रंग के खजन पंची को खजन पंची में सबसे सुन्दर पंची कहा जाता है